अगर बागेश्वर बाबा हिंदू मुसलमान भाई को लड़वाने के लिए आ रहे हैं तो मैं उनका विरोध करूंगा, उनको एयरपोर्ट पर घेराव मैं करने का काम करूंगा। अगर बागेश्वर बाबा आएंगे और हिंदू मुसलमान को लड़वाने का काम करेंगे तो अगर भाईचारे का संदेश देंगे आ करके कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हम सब हैं भाई भाई, तो उनका बिहार में एंट्री हो सकता है।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ राजेश कुमार और आज बात करेंगे बागेश्वर धाम और लालू प्रसाद के बड़े बेटे बिहार सरकार के मंत्री तेज प्रताप यादव के बीच हुई तकरार की। तो आपको बता दें कि बागेश्वर बाबा यानी कि बागेश्वर धाम के जो प्रमुख हैं धीरेंद्र शास्त्री, बागेश्वर बाबा के नाम से भी जाने जाते हैं। अब वो जिस तरीके से सुर्खियों में रहते हैं अपने बयानों की वजह से, और पिछले दिनों जिस तरीके से वो लगातार सुर्खियों में रहे थे अपने चमत्कारों की वजह से या सामने वाले के मन की बात को पढ़ लेने की वजह से, जिस तरीके से वो मीडिया में बने रहते हैं, उसी तरीके से सुर्खियों में रहने की आदत है बिहार सरकार के मंत्री और लालू प्रसाद के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव को भी। तो दरअसल हुआ यह है कि बागेश्वर बाबा बिहार आ रहे हैं, उनका अपना कार्यक्रम है। 13 मई से पटना में 3-4 दिनों का उनका प्रवचन है, उनका सत्संग है, जिस तरीके से वो सभाएं करते हैं, धार्मिक आयोजन होता है, अपनी बात रखते हैं, कथा करते हैं। ये आयोजन इस बार पटना में हो रहा है। और बाकी जगहों पर आपने देखा होगा कि जिस तरीके से उन्होंने साईं बाबा को लेकर बयान दिया था, उन्होंने कहा था कि साईं संत हो सकते हैं, साईं फ़कीर हो सकते हैं, लेकिन साईं ईश्वर नहीं है। राजस्थान में जिस तरीके से बयान दिया तो तमाम बातें विवादों में भी रही हैं और इसको लेकर के कहीं ना कहीं अब बिहार की धरती पर भी सियासत हो रही है। आपको बता दें कि तेज प्रताप यादव ने धीरेंद्र शास्त्री पर करारा हमला बोला है। बाबा बागेश्वर को टारगेट करते हुए तेज प्रताप यादव ने कहा है कि बाबा बिहार आ रहे हैं, उनका स्वागत है, लेकिन अगर वो यहाँ पर हिंदू मुस्लिम करने आ रहे हैं, हिंदू मुस्लिम की लड़ाई करवाने आ रहे हैं, तो फिर उनका मैं विरोध करूंगा। तो ऐसे में अब सवाल ये खड़ा हो रहा है कि क्या तेज प्रताप यादव अपने स्तर पर बाबा बागेश्वर का विरोध करेंगे? ये इसलिए सवाल महत्वपूर्ण है क्योंकि इससे पहले भी तेज प्रताप यादव जो कहते हैं वही करते हैं और तमाम तरह की बातें उन्होंने की हैं। अब तमाम तरीके का मतलब ये है कि तेज प्रताप यादव जो बोलते हैं और तेज प्रताप यादव जिस तरीके से कदम उठाते हैं, आपको बता दें कि बिहार सरकार में वो मंत्री हैं और उनका एक, उनकी एक, एक अच्छे पद पर वो बैठे हुए हैं। और जाहिर सी बात है कि ऐसे में जो लालू परिवार है, चाहे लालू प्रसाद हो या तेजस्वी यादव हो, उनकी भूमिका होगी उनको समझाने में। लेकिन सवाल उठ रहा है कि जिस तरीके से बाबा बागेश्वर अलग-अलग मंचों से हिंदू राष्ट्र की बात उठाते रहे हैं, हिंदू राष्ट्र की बात वो करते रहे हैं, ऐसे में अब ये देखने वाली बात होगी कि क्या बागेश्वर बाबा बिहार में इस तरीके का कोई बयान देते हैं, और अगर बयान देते हैं तो क्या तेज प्रताप यादव वहां पर विरोध करने के लिए पहुंच जाएंगे? ये बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि जिस तरीके से हमने देखा है कि बाबा बागेश्वर कुछ भी बोलते हैं तो सुर्खियां बन जाती हैं और तेज प्रताप यादव कुछ भी बोलते हैं तो सुर्खियां बन जाती हैं। इस बार दो सुर्खियों में बनने वाले लोग एक साथ हैं, यानी एक दूसरे के खिलाफ बोल रहे हैं। तो अब देखना है कि इस बार सुर्खियां कितनी बनती है। तो आज के लिए बस इतना ही।